ये आप आसानी से किसी भी साइज़ में बना सकते हैं। पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नज़र आता है, इसलिए मैं कई बार बना चुकी हूँ। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। इसके लिए त्रिपला का धागा और एट नंबर का सिलाई का यूज़ कर रही हूँ। फंदे आप कम ज़्यादा करा सकते हैं साइज़ का हिसाब से। इसमें मैं थर्टी एट फंदे डालने वाली हूँ। इसकी रंग साइड है, मतलब ये धागा लेफ़्ट हैंड साइड में होता है तो रंग साइड होता है, और ये जो हम फंदे डाल रहे थे ये राइट हैंड साइड में होता है तो ये फिर सीधी साइड होता है। सीधी साइड से आपको बिनाई बिनने है इसका ऊपर, और ये थर्टी एट फंदे का है और ये मीडियम साइज़ का है। अगर दो फंदे ज़्यादा कराएँगे तो ये लार्ज साइज़ का बनकर आता है, और दो फंदे कम करेंगे ये फिर छोटे बच्चे का साइज़ का बनकर आता है। अब देखिए इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनकर बनानी है। बहुत ही ईजी है और ईजी तरीके से बनकर आता है, कम धागे से ये बनकर आता है। अब देखिए सारी फंदे मैं उल्टी बिनकर आ रही हूँ, और ये थर्टी एट फंदे में भी आपको फंदे घटाते हुए बिनने हैं। धागे पीछे लेकर जाना है और दो फंदे दो का एक बिनने हैं। देखिए इस तरीके से, मतलब लास्ट में हम एक फंदे घटा रहे हैं। आपको कान का ऊपर से चोटी तक का लंबाई बिनना है और बॉर्डर आपको बाद में बिनना है। साइज का हिसाब से आप फंदे कम बेसी करा सकते हैं। इसी हिसाब से बॉर्डर देखिए नीचे आता है कान का हिस्से में। देखिए इस तरीके से आपको बनानी है। ये आप किसी भी साइज का धागा और नीडल से बना सके, इसलिए मेजरमेंट लेने के तरीके बता रही हूँ आपको। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे यहाँ से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। बहुत ही ईजी है और ईजी तरीके से बनकर आता है। अब देखिए बैक साइड से ये सारी फंदे सीधी नजर आ रहा है, इसलिए हम सारी फंदे सीधी बना रहे हैं। ये सिर्फ दो रो का डिजाइन है, सीधी साइड से उल्टी और बैक साइड से सीधी। अब देखिए लास्ट का एक फंदा उल्टा। तो देखिए इस तरीके से दो रो आपको बिनने हैं, मतलब दो सलाई बिनने हैं। फंदा बिना बिना अब ये ये इसका ऊपर पैटर्न चेंज करनी है, मतलब सारी फंदे सीधी सीधी बिनने हैं। रो थ्री है, रो थ्री में आपको सारी फंदे सीधी सीधी बिनने हैं और बैक साइड में देखिए उल्टी डिजाइन आता है और उल्टी बिनाई बिनकर बनानी है बैक साइड से। अब देखिए इसी तरीके से सीधी साइड से सीधी सीधी बिनेंगे। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट में फिर दो फंदे दो का एक, मतलब अड़तीस फंदे में भी आपको फंदे घटाते हुए बिनने हैं। दो फंदे में घटा चुकी हूँ। अब देखिए इसका बैक साइड से बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना ये साइड से आपको सारी फंदे उल्टी नजर आ रहा है, इसलिए उल्टी बिनाई बिनना है। बहुत ही आसान है, जो बिगिनर है वो भी आराम से बना सकते हैं। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट का एक फंदा उल्टा बिनाई। तो देखिए इस तरीके से बनानी है। अब देखिए इसका दूसरी साइड से फंदा बिना बिना धागा आपने और अब देखिए दो रो पूरा हो चुका है, इसलिए दो सीधी का डिजाइन बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका ऊपर फिर डिजाइन चेंज करनी है, सारी फंदे उल्टी बिनकर। अब देखिए बैक साइड में सारी फंदे सीधी हैं। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट में फिर दो फंदे दो का एक बना देना है, मतलब एक फंदे घटा देना है। देखिए तीन फंदे घट चुका है।
सीधी साइड से घटानी है। अब देखिए इसका बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब देखिए सारी फंदे सीधी नजर आ रहा है बैक साइड में, इसलिए बैक साइड से सीधी बिनाई बिनना है। मतलब सीधी साइड से आपको पैटर्न चेंज करनी है और बैक साइड से जिस तरीके से हमारा डिजाइन है उसी तरीके से बिनने है। बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए इसकी सीधी साइड से सीधी साइड से डिजाइन चेंज करनी है, एक बार उल्टा, एक बार सीधा, एक बार उल्टा बिनने है सीधी साइड से। अब देखिए उल्टी साइड से जिस तरह का हमारा डिजाइन है उसी तरीके से बिनने है। फिर इधर दो फंदे दो का एक करते हुए घटानी है। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच डिजाइन इसमें बन चुका है। तो देखिए एक दो सीधी का एक दो तीन धारी वाला डिजाइन। अब देखिए इसी तरीके से दो फंदे दो का एक करते हुए बिनने हैं सीधी साइड से। अब देखिए इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर फिर मैं आपको बिन कर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए सारी फंदे सीधी सीधी, देखिए इस तरीके से बनाइएगा सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट में आने के बाद दो फंदे दो का एक इस तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए इसका दूसरी साइड से, दूसरी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, एक फंदा सीधा बिनाई। मतलब ये बैक साइड से आपको इस तरीके से बिनने हैं, एक उल्टा एक सीधा बिनते हुए। अब देखिए इसी तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट का एक फंदा उल्टा। तो देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए इसकी सीधी साइड से, अब देखिए इसकी सीधी साइड से थोड़ी अलग से आपको बिनाई बिनने है। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर उल्टी में आपको उल्टी बिनाई बिनना है, धागे पीछे सीधी में बीच का होल है, इसी होल से आपको बनानी है। देखिए बीच में होल है, इसी होल से बनानी है। धागा अपनी ओर उल्टी में उल्टी बिनाई, धागे पीछे अब देखिए इधर दो होल है, ये नीचे का और ये ऊपर का, ऊपर का बीच सेंटर का होल से आपको बनानी है। एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी का बीच सेंटर से सीधी बिनाई, इसी तरीके से आपको बीनते हुए बनानी है और फिर लास्ट में दो फंदे दो का एक बना देना है। देखिए अड़तीस फंदे में भी हम इसी तरीके से दो फंदे दो का एक करते हुए बना रहे हैं, बहुत ही जल्दी बनकर आता है। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे सीधी फंदे का बीच होल से सीधी बिनाई, धागा अपनी और उल्टी में उल्टी बिनाई, धागे पीछे सीधी फंदे का बीच होल से सीधी बिनाई, उल्टी में उल्टी बिनाई। तो देखिए इसी तरीके से बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी फंदे का बीच होल से लास्ट का एक फंदा उल्टा। तो देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए इसका दूसरी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर उल्टे में आपको उल्टी बिनाई बिनना है और सीधी में देखिए बीच होल से सीधी बिनाई, उल्टी में उल्टी बिनाई, धागे पीछे सीधी में बीच होल से सीधी बिनाई। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए लास्ट में आती हूँ। लास्ट में आने के बाद फिर दो फंदे दो का एक करते हुए बीनना है। अब देखिए धागा अपने और एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी फंदे का बीच होल से सीधी बिनाई, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी फंदे का बीच से सीधी बिनाई। अब देखिए फिर लास्ट में दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से आपको फंदे घटाते हुए बीनना है। इधर साइड हम जो दो फंदे दो का एक करते हुए बना रहे हैं, इसी में हमारा लास्ट में बॉर्डर बनकर आता है। और इधर साइड ये ऊपर का हिस्सा है, अब देखिए यहाँ से फिर दो फंदे दो का एक धागा अपनी और एक फंदा उल्टा भी नहीं, धागे पीछे दो फंदे दो का एक और फिर लास्ट में दो फंदे दो का एक। तो देखिए इस तरीके से बनानी है। अब देखिए इधर हम दो फंदे दो का एक करते हुए बना रहे हैं, इसी में हमारा बॉर्डर बनकर आता है लास्ट में। अब देखिए इस तरीके से मैं कितनी फंदे घटा रही हूँ, यहाँ से यहाँ तक एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह फंदे घटा रही हूँ, दो फंदे दो का एक बिनते हुए। ये सिर्फ अड़तीस फंदे का डिजाइन है और ये आसानी से किसी भी साइज का धागा और नीडल लेकर किसी भी साइज का बना सके, इसलिए मेजरमेंट के तरीके बता रही हूँ। देखिए ये मैं एक पार्ट बना रही हूँ सर का, और देखिए एक पार्ट ये हरारी साढ़े दो इंच का है और ये फ्लेक्सिबल भी होता है, इसकी वजह से ये तीन इंच का आसपास में आ जाता है। तो मैं साढ़े दो इंच का हिसाब कर रही हूँ, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच हिस्सा बनाने से ये न्यू बॉर्न बेबी के लिए बनकर आता है। तो देखिए छः हिस्से बनाने के बाद ये देखिए पंद्रह है और ये फ्लेक्सिबल होने के वजह से ये देखिए मैं आपको बता चुकी हूँ ये फ्लेक्सिबल होता है, इसकी वजह से ये सोलह सत्रह अठारह जिसकी सर की गोलाई है उस तक ये आराम से आ जाता है। ये देखिए सर की गोलाई का हिसाब से ये इस तरीके से बनकर आता है और ये अठारह इंच हरारी आ रहा है, इसलिए मेरा साइज का ये बनकर आता है, जिसका पंद्रह साल से ये देखिए पैंतीस चालीस वर्ष के लिए ये आराम से आ जाता है। अगर बड़ा साइज का बनाना चाहते हैं तो अड़तीस में दो फंदे प्लस करके चालीस बना सकते हैं। अगर छोटा साइज का बना रहे हैं तो दो फंदे कम करके बना सकते हैं छत्तीस फंदे का। अब देखिए सीधी फंदे का नीचे से सीधी बिनाई और उल्टी में उल्टी बिनाई बिनते हुए बैक साइड में भी बनानी है इसी तरीके से। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ, सीधी फंदे का बीच सेंटर से और उल्टी में उल्टी बिनाई, सीधी फंदे का बीच सेंटर से लास्ट में एक फंदा उल्टा, इस तरीके से आपको बनानी है। ये इसका बैक साइड है, मतलब ये बैक साइड है और सीधी साइड से हम दो फंदे दो का एक करते हुए घटाते आ रहे हैं। अब देखिए इधर साइड से आपको फंदे उठानी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और ऊपर में हम बिना घटाई का कर रहे थे इसलिए नीचे से हम उठा रहे हैं फंदे। इसमें देखिए छब्बीस फंदे होने के बाद बारह फंदे इस तरीके से जो घटाए थे वो उठाकर आपको फिर थर्टी एट फंदे बनानी है। साइज का हिसाब से फंदे आप कम बेसी करा सकते हैं, ये बारह फंदे की जगह और सोलह फंदे की जगह भी। अब देखिए मैं इसी तरीके से इधर से बारह फंदे उठाकर फिर थर्टी एट फंदे बनाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। आप भी इसी तरीके से उठाइएगा। आप चाहे तो इसका दोनों चेन लेकर उठा भी सकते हैं और देखिए एक चेन लेकर भी उठा सकते हैं। अब देखिए लास्ट का एक फंदे बाकी हैं, इसमें भी आपको उठानी है। तो देखिए इस तरीके से बारह फंदे उठाना है।
बारह फंदे उठाने के बाद अब देखिए ये सर का एक हिस्सा है, मतलब बारह फंदे घटा रहे हैं इधर, और जो बारह फंदे घटाए थे ये फंदे उठाने के बाद फिर इसका ऊपर थर्टी एट फंदे हैं। थर्टी एट फंदे होने के बाद इधर से आपको फिर उल्टी बिनाई बुनने हैं, मतलब ये सीधी साइड है, ये से हम जिस तरीके से डिजाइन बनाए थे उसी तरीके से इसका ऊपर डिजाइन बनाते हुए बुनना है, सारी फंदे उल्टी बिनाई बुनते हुए। अब देखिए इसी तरीके से बनाइएगा, इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए मैं इस तरीके से बुनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट में आने के बाद फिर आपको धागे पीछे लेकर जाना है, दो फंदे दो का एक करते हुए घटा देना है। तो देखिए इसी तरीके से घटाई करेंगे। अब देखिए इसका बैक साइड पलटनी है, बैक साइड से देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे, यहाँ से आपको फिर सारी फंदे सीधी सीधी, मतलब बैक साइड से आपको जिस तरह का हमारा डिजाइन है उसी तरीके से बुनना है। ये बैक साइड से सीधी है इसलिए मैं सीधी बिनाई बुन रही हूँ और सीधी साइड से डिजाइन चेंज करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बुनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। अब देखिए फिर लास्ट का एक फंदा सीधा, तो देखिए इस तरीके से बनकर आता है। अब देखिए इसका बैक साइड से, बैक साइड में देखिए ये डिजाइन आपको फिर रिपीट करनी है। जिस तरीके से हम नीचे में बनाए थे उसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बनानी है। ये हमारा एक कॉलम है, सर का एक हिस्सा यहाँ तक बिनने के बाद अब देखिए इसी बात को इसका ऊपर रिपीट करते हुए बिने है। इसी तरीके से दो फंदे दो का एक घटाते हुए यहाँ से हमारा ये डिजाइन रिपीट हो रहा है। इसी तरीके से दो फंदे दो का एक करते हुए डिजाइन रिपीट करते हुए बिनने है। एक कॉलम ये बन चुका है। इसी तरीके से बाकी का छः कॉलम बनाने के बाद ये सर के हिसाब से बनकर आता है। अब देखिए फिर मैं इतनी बीन चुकी हूँ एक कॉलम और ये दूसरा कॉलम, दूसरा कॉलम में मैं दिखा रही हूँ। यहाँ से जिस तरीके से स्टार्ट कर रही हूँ उसी तरीके से स्टार्ट करते यहाँ तक मैं आ रही हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह दूना छब्बीस फंदे बाकी हैं। मतलब छब्बीस फंदे होने के बाद जो फंदे इधर हम दो फंदे दो का करते हुए बारह फंदे घटाए थे वो फंदे इधर साइड से उठाकर बीनना है इसका ऊपर। देखिए जिस तरीके से यहाँ से बनाए थे उसी बात को रिपीट करते हुए मैं बना रही हूँ। इसी बात को रिपीट करते हुए बारह फंदे घटाने के बाद सोलह फंदे बाकी हैं और इधर से फिर बारह फंदे उठाएंगे तो इसका ऊपर फिर थर्टी एट फंदे बनानी है, मतलब अड़तीस फंदे आपको बनानी है। अब देखिए दो चेन में आपको एक चेन उठानी है सिर्फ, आप चाहे तो दोनों चेन उठाकर भी बना सकते हैं, एक ही डिजाइन बनकर आता है। तो देखिए इस तरीके से आपको इधर से फंदे उठानी है। ये आप फंदे कम बेसी करा सकते हैं आ, सर की गोलाई का हिसाब से, जिस तरीके से आपको जितनी आवश्यक है उतनी इसी तरीके से फंदे घटाइएगा। जो बारह फंदे की जगह भी और सोलह फंदे की जगह भी आप आपका हिसाब से घटा सकते हैं। ये मैं मीडियम साइज का बना रही हूँ और ये मेरा साइज का बनकर आ रहा है।
अब देखिए इस तरीके से बनने के बाद अब इसकी सीधी साइड से इसका ऊपर बीनते हैं। देखिए यहाँ से जिस तरीके से बना रही थी उसी बात को रिपीट करते हुए फिर इसका ऊपर बीनती हूँ मैं ये डिजाइन इसका ऊपर बनाते हुए। ये देखिए एक दो कॉलम बन चुका है। इसी तरीके से इसका ऊपर छः कॉलम बनाने के बाद ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए ये अड़तीस फंदे का topi ka design में भी ये आसानी से टोपी बनकर आता है। देखिए इस तरीके से ये टोपी बनकर आता है। जो हम घटाई कर रहे थे ये नीचे साइड में आता है। अब देखिए ये इस तरीके से बाद में सिलकर जोड़ाई करनी है। इधर से आपको फंदे उठाकर बॉर्डर बनानी है। ये सर के एक कॉलम है। इसी तरीके से जितनी सर की आवश्यक है उतनी आप इस तरीके से डिजाइन बना सकते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः कॉलम इसमें मैं बना रही हूँ। देखिए अभी तक हम जिस तरीके से बिनते आ रहे हैं उसी बात को रिपीट करते हुए बना रही हूँ। यहाँ से जिस तरीके से बना रही हूँ उसी तरीके से बिनते हुए यहाँ तक मैं आ रही हूँ। तो देखिए इधर आपको छब्बीस फंदे होने तक घटानी है। फिर इधर जो घटाए थे बारह फंदे वो उठाकर बीनना है और अड़तीस फंदे बनानी है। अब देखिए इधर एक फंदे घटाई का बाकी है, इसमें भी घटा कर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना सीधी का बीच सेंटर से उल्टी बिनाई, उल्टी में उल्टी बिनाई, ताकि पीछे सीधी में बीच सेंटर से सीधी बिनाई, इसी तरीके से बिनते आना है। अब देखिए फिर उल्टी में उल्टी बिनाई, लास्ट में दो फंदे में दो का एक। अब देखिए जो हम दो का एक गरा रहे थे ये किनारे के भाग में, और इसी से आपको फंदे उठाकर बॉर्डर बनानी है। ये सर की गोलाई का हिसाब से आपको इस तरीके से बिनना है और ये जो घटाई का है इसी से आपको फंदे उठानी है और बॉर्डर बनानी है। अब देखिए इसका ऊपर छब्बीस फंदे बाकी हैं। छब्बीस फंदे बाकी होने के बाद फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे इस तरीके से आपको एक उल्टा एक सीधा बिनते हुए आपको बनानी है। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए बिनाई का लास्ट में मैं आ रही हूँ। एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी फंदे का नीचे से सीधी बिनाई, एक फंदा उल्टा बिनाई। अब देखिए धागे पीछे एक फंदा सीधा, इस तरीके ये इसका बैक साइड है और इसका ऊपर का फंदे गिनकर दिखाती हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह फंदे होने के बाद इसका बैक साइड से हम फंदे उठाकर ये डिजाइन बनाकर आ रहे हैं अभी तक। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, मतलब ये फंदे आपको उठानी है। ऊपर में हम बिना घटाई का करा रहे थे इसलिए इसका नीचे से देखिए एक एक फंदे उठा देना है। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए यहाँ से आपको बारह फंदे उठाकर फिर आपको अड़तीस फंदे बनानी है। इधर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, मतलब अड़तीस फंदा है इसका ऊपर। अब देखिए इसका ऊपर का फंदे आपको बंद करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदे बिनना है और ये फंदे इसका ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनना है और ये फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। मतलब सर की गोला के हिसाब से ये डिज़ाइन पूरी होने के बाद इसका ऊपर इस तरीके से कटाई करनी है। अब देखिए मैं लास्ट में आ रही हूँ, इस तरीके से बिनना है और ये फंदे इसका ऊपर से गिरा देना है, थोड़ी खींचना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये हम बाद में सिलकर इसका जोड़ाई करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक अभी इसमें बॉर्डर बनानी है और बॉर्डर बनाने के लिए इस तरीके से इसकी सीधी साइड से आपको फंदे उठानी है। ये इसका बैक साइड है, बैक साइड में दो धारी वाला डिजाइन बनकर आ रहा है, एक दो तीन सीधी साइड में धारी वाला डिजाइन। अब देखिए सीधी साइड से आपको फंदे उठानी है, ये एक फंदे इस तरीके से डालनी है नीडल में। अब देखिए इसका एक फंदे इस तरीके से उठानी है और फंदे बनानी है। अब देखिए फंदे आपको इसका फ्रंट साइड का उठा देना है। इसमें देखिए हम इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए छः फंदे तक उठाएंगे यहाँ से और सातों में फिर एक में से दो बनानी है। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः बन चुका है। फंदे उठाने के बाद सातों में आपको बैक साइड से एक फंदे और दोनों चेन लेकर एक फंदे, इस तरीके से छः फंदे उठाने के बाद सात में आपको एक में से दो बार उठानी है। फंदे उठाने के बाद सातों में फिर एक में से दो, एक बार और ये दो बार, इस तरीके से। फिर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे बिनने के बाद एक में से दो बार बिनने हैं, बैक साइड का चेन से एक बार और फिर फ्रंट साइड का और बैक साइड का दोनों लेकर एक बार, इस तरीके से। फिर देखिए एक और ये दो और ये तीन, इस तरीके से बनकर ये आ रहा है। इसमें 82 फंदे हैं। ये सर की गोलाई का हिसाब से फंदे आपका कम बेसी होता है। अब देखिए यहाँ से आपको बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है 82 फंदे उठाने के बाद। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई फंदे उठाने के बाद। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड से आपको फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से फिर आपको सीधी सीधी बना लेना है। अब देखिए इसी तरीके से बनाने हैं, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए आपको छह डिजाइन बनानी है सीधी का। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजाइन बन चुका है। अब यहाँ से फिर आपको चौबीस फंदे सीधी सीधी बनानी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए चौबीस फंदे बिनना है। मतलब आपको 82 फंदे में 24 फंदे इस तरीके से सीधी सीधी बिनना है। अब देखिए ये मैं गिनकर भी आपको दिखाती हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह दून चौबीस फंदा है इधर। अब देखिए इधर मैं मार्कर लगा रही हूँ। यहाँ से फिर आपको 34 फंदे सीधी सीधी बनानी है। ये बीच का एड़ी के लिए है कि आपका। अब देखिए इस तरीके से मैं इधर थर्टी फोर फंदे बीन रही हूँ। थर्टी फोर फंदे बीनने के बाद इधर साइड भी मार्कर लगाते हैं। यहाँ से यहाँ तक थर्टी फोर फंदा है, इधर और इधर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर। अब देखिए गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह दूनी चौबीस फंदा है इधर। अब देखिए ये मार्कर है, ये मार्कर दूसरी साइड लगा रही हूँ। अब देखिए इधर का मैं दो फंदे निकाल रही हूँ बिनाई से और फिर दो फंदे दो का मतलब इधर साइड का दो फंदे घटा देना है। फिर पलटनी है आपको दूसरी साइड। दूसरी साइड पलटने के बाद अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का शॉर्ट रो विधि से बिनाई बिनना है। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है। अब देखिए इस तरीके से उल्टी बिनाई बिनने के बाद इसका दूसरी साइड में फिर दो फंदे दो का एक करते हुए घटानी है। अब देखिए इस तरीके से दो फंदे दो का एक, देखिए फिर इधर से पलटनी है आपको। पलटने के बाद इसकी सीधी साइड से फिर यहाँ से यहाँ आने के बाद फिर दो फंदे दो का एक बनाएंगे। फर्स्ट फंदा बिना बिना देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। अब देखिए इसी तरीके से यहाँ तक आने के बाद फिर दो फंदे दो का एक करते हुए बिनेंगे। अब देखिए मैं इस तरीके से बिनते हुए मार्कर तक आ रही हूँ। अभी देखिए फिर इधर दो फंदे दो का एक इस तरीके से बिनना है। मतलब एक सीधी साइड से कटाई करनी है और एक बैक साइड से, और इसी तरीके से कटाई करते हुए दोनों साइड छः छः फंदे घटानी है। अब देखिए इसका बैक साइड से मैं बीनती हूँ। अब देखिए बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे उल्टी बिनाई और फिर दो फंदे दो का इस तरीके से बनानी है। अब देखिए छः फंदे इधर घटा चुकी हूँ मैं और ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। इस तरीके से बाईस फंदे बाकी हैं, दोनों साइड में बारह बारह फंदे घटा चुकी हूँ। बारह बारह फंदे घटाने के बाद बाईस फंदे बाकी होने के बाद इसका ऊपर फिर थोड़ी अलग से आपको बिनाई बिनने हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बिनने हैं। यहाँ से सीधी सीधी बिनने के बाद ये देखिए इधर जो हम घटाई कर रहे थे उधर साइड का फिर एक फंदे उठा देना है। में हम बिना घटाई का बिन रहे हैं अभी। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब ऊपर का बिना घटाई का है इसलिए इसका नीचे का देख रहे हैं। दोनों चेन लेकर आपको फंदे उठानी है, फंदे आपको सीधी बुनकर उठानी है, जिसकी वजह से देखिए ये फंदे दूसरी साइड पलट जाता है बैक साइड में, उल्टी साइड में। अब देखिए ये बैक साइड से बिन रही हूँ, फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है। तो देखिए इस तरीके से उल्टी बिनाई बिनने के बाद फिर दूसरी साइड से भी इसी तरीके से फंदे उठाएंगे। जो गटाई का है वो वाला फंदे आपको उठानी है, फिर दूसरी साइड पलटनी है। अब देखिए दूसरी साइड से फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना ये साइड से फिर आपको सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। अब देखिए इस तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बनाने के बाद फिर इधर साइड से एक फंदे उठानी है। इसी तरीके से इधर आएंगे तो इधर साइड से उठानी है। तो देखिए फिर मैं बीनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए ये बीनना है, फिर इधर का ये चेन वाला लेना है, फिर सीधी बिनाई बीनते हुए उठानी है। अब बैक साइड से फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनना है।
अब देखिए इस तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने के बाद फिर इधर साइड से एक फंदे उठानी है। अब देखिए मैं इस तरीके से बिनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई, फिर इधर साइड से एक फंदे उठानी है। इस तरीके से कि आपका एड़ी बनानी है, मतलब टोटल फंदे को आपको तीन भाग में लगाकर इस तरीके से एड़ी बनानी है, छः छः फंदे घटाकर। ये किसी भी साइज में बनाना है तो इसी तरीके से बनाइएगा। ये देखिए फंदे उठाने के बाद ये इस तरीके से बनकर आता है। ये एड़ी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, मतलब चौंतीस फंदा है। और ये इस तरीके से एड़ी बनकर आ रहा है, मतलब नीचे में हम जितनी फंदे लेकर बनाए थे उतनी फंदे इसका ऊपर बनानी है। यहाँ आने के बाद देखिए इधर एक फंदे इस तरीके से उठा देना है, होलना है, इसलिए देखिए एक बार फिर मैं दिखा रही हूँ। और इस तरीके से उठा देना है। और उठाने के बाद अब यहाँ से फिर बाकी का चौबीस फंदे सीधी सीधी बनानी है। देखिए बिना होल का बनाने के लिए आपको एक फंदे एक्स्ट्रा उठानी है और इस तरीके से बाकी का फंदे सीधी सीधी बनानी है। बहुत ही आसान है और आसान तरीके से बनकर आता है। पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ। थोड़ी भी ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए इस तरीके से फिर बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है। अब देखिए इसी तरीके से बिनते हुए यहाँ तक आने हैं, फिर इधर एक फंदे उठानी है। अब देखिए मैं इस तरीके से बिनते हुए आ रही हूँ, ये एड़ी बन चुका है और इसमें मैं एड़ी लगाकर भी आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इसमें देखिए ये सीधी वाला एक चेन लेना है, निडल में डालनी है और उल्टी बिनाई बिनना है। तो देखिए इस तरीके से बिना होल का बनाने के लिए इस तरीके से बनाइएगा और बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने हैं। तो देखिए इस तरीके से बीनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। अब देखिए लास्ट का एक फंदा उल्टा। तो देखिए इस तरीके से ये एड़ी बनकर आ रहा है। तो देखिए इस तरीके से बनकर आता है। तो देखिए इधर हम छः सीधी का डिजाइन बनाए थे, इसी तरीके से बाकी का छः सीधी का डिजाइन बनाएंगे और बारह सीधी का डिजाइन इसका ऊपर बीनना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बन चुका है। तो इसी तरीके से इसका ऊपर और बीनकर बारह सीधी का डिजाइन बनानी है। सीधी साइड से सीधी बिनाई बीनते हुए और बैक साइड से उल्टी बिनाई बीनते हुए आपको बनानी है। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए अब देखिए सीधी का डिजाइन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह सीधी का डिजाइन बन चुका है। इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर ये वाला फंदे बीनना है और पीछे का फंदा इसी का ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इस तरीके से हम इसका ऊपर का सारी फंदे बंद करेंगे। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदे बिनने है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। फिर एक फंदे बिनने है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है और थोड़ी खींचना है। अब देखिए खींचने के बाद ये देखिए इस तरीके से फोल्ड होता है और ये एड़ी लगाएंगे इसमें।
और एडी लगाने के बाद इसका नीचे का बॉर्डर में आपको सिल देना है फोल्ड करके। और इसमें जो हम फंदे बंद कर रहे थे और जो हम फंदे उठा रहे थे ये दो लेकर आपको सिल देना है। तो देखिए इस तरीके से इधर का एक लेना है और इधर का एक लेकर सिल देना है। तो देखिए इसी तरीके से सिलते हुए मैं यहाँ तक आ रही हूँ। यहाँ तक आने के बाद ये एड़ी लगाऊंगी। ये आप बकरम भी लगा सकते हैं इसकी जगह, आप चाहे तो पुराना cap का निकाल के भी लगा सकते हैं। और ये मार्केट में आसानी से आपको मिल जाता है। देखिए इस तरीके से डालनी है। और देखिए डालने के बाद इधर साइड में सिलाई करती हूँ। तो देखिए इस तरीके से सिलाई करनी है आपको। तो देखिए इसी तरीके से सिलाई करने के बाद ये देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। फिर इधर साइड आपको एक दो बार गांठ लगा देना है। तो देखिए इस तरीके से गांठ लगाइएगा। और देखिए ये बन चुका है। तो देखिए ये भाग आपको सिल लेना है यहाँ से यहाँ तक के लिए।
देखिए सिलाई करने।
देखिए इस साइड का ये जो हम फंदे बंद कर रहे थे वो वाला एक लेकर सिलना है और इधर जो हम फंदे डाल रहे थे वो वाला लेकर इस तरीके से सिलना है, दोनों साइड का एक एक चेन लेकर। देखिए ये और ये जो हम फंदे बंद कर रहे थे वो वाला लेकर इस तरीके से इसका ऊपर सिलाई करनी है। अब देखिए इसी तरीके से सिलाई करते हुए मैं इसका नीचे तक आ रही हूँ। अब देखिए इस तरीके से सिलाई करते हुए ये बॉर्डर तक मैं आ रही हूँ। तो देखिए इसमें भी इसी तरीके से सिलाई करनी है। और ये topi बनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट मेरा Dipa knitting चैनल में काफ़ी सारा है, एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। अब देखिए इतनी बिनने के बाद इधर साइड देखिए ये सेंटर से इस तरीके से सिल देना है और ये धागा लक लगा देना है। आज का ये सिर्फ अड़तीस फंदे का मीडियम साइज का topi ka design आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट मेरा Dipa knitting चैनल में काफ़ी सारा है, एक बार जरूर विजिट करिए। मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।